Hello everyone, कैसे हैं आप सब। अभी मॉर्निंग के सात बज चुके हैं और मैं अभी उठ गई हूँ। आज संडे है तो फिर मैं आज संडे के लिए क्या प्रिपरेशन करने वाली हूँ ब्रेकफास्ट और लंच के लिए, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो फिर वीडियो के साथ बने रहिए। मॉर्निंग उठने के बाद पहला काम मेरा होता है, मैं उठ के नहा लेती हूँ और फिर पूजा कर लेती हूँ। अभी उसके बाद ही मैं ब्रेकफास्ट या फिर टिफ़िन या फिर जो भी प्रिपरेशन करनी है तो उसके बाद ही मैं करती हूँ। अभी मैं किचन में आ चुकी हूँ और किचन में आके ही पहला काम मैंने किया कि डोसा बैटर के लिए प्रिपरेशन मैंने स्टार्ट कर दिया। मैंने सोचा कि डोसा बैटर वैसे तो मैं बाहर से ही लेती हूँ, लेकिन आज मैंने सोचा कि आज घर पे बना के देखती हूँ कि कैसा बनता है। एक्चुअली क्या होता है ना, एक किलो का जो पैकेट आता है डोसा बैटर का, वो एकदम से कभी-कभी फिनिश नहीं होता है और फिर थोड़ा वेस्ट भी हो जाता है, तो फिर ये मुझे बहुत ही ख़राब लगता है। और फिर उस ज़्यादा दिन हो जाने के बाद ना एक टैंगी सा टेस्ट आता है जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं और मेरी बेटी को भी पसंद नहीं। हालांकि उसको इडली या फिर डोसा ये सब मैं किचन सॉरी मैं टिफ़िन में बना के देती हूँ और उसे बहुत ज़्यादा पसंद है। और कभी-कभी इवनिंग स्नैक्स में भी मैं वैसे ही बना के देती हूँ तो वो बहुत ज़्यादा लाइक करती है। तो यहाँ पे मैंने डोसा बैटर के लिए एक कप उड़द की दाल, जो होल वाली उड़द दाल होती है, वो लिया है और दो कप चावल रखे हैं। चावल मेरे घर में जो चावल था वही मैंने यूज़ किए हैं, कोई स्पेशल चावल नहीं यूज़ किए हैं। तो इसको मैं भिगो के रखूँगी। अभी चार घंटे बाद ही मैं बैटर की तैयारी कर लूँगी। फिर उसको फर्मेंट करने में भी टाइम लगेगा, तो फिर आज इवनिंग या फिर रात सोने से पहले तक मेरा बैटर रेडी हो जाएगा। तो इधर मैं प्रिपरेशन कर रही हूँ अभी उत्तपम बनाने के लिए, जो मैं बनाऊँगी सूजी से। एक कप सूजी लिया है, हाफ कप मैंने लिया है पोहा और उसमें एक कप मैंने डाला है दही। फिर इसमें मैंने डाला सॉल्ट एंड थोड़ा सा पानी। इसको मैं एक बैटर बना के रेडी कर लूँगी। ये देखिए मेरा बैटर रेडी हो चुका है, जो कि बहुत ही स्मूथ एंड फ्लफ़ी बन चुका है। अभी मैं ना इसमें आ, मेरी डॉटर के लिए बनाऊंगी पहले, तो हाँ, पूरे बैटर में ना मैं बेकिंग पाउडर नहीं यूज़ करने वाली हूँ, बस थोड़ा सा एक कटोरी में निकाल लिया है मेरी बेटी के हिसाब से और उसमें मैं ऐड करूँगी बेकिंग सोडा।
मुझे जितना बैटर चाहिए उतना मैंने निकाल के रख लिया है और बाकी का जो बैटर था उसको मैंने एक कटोरी में डाल के फ्रिज में डाल दूँगी। अभी ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये बन जाता है और फिर आ, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इधर मैंने एक पैन में थोड़ा सा घी डाला है और घी को अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी टिश्यू से। फिर मैंने बैटर यहाँ पे स्प्रेड कर दिया है। जो मैंने बेकिंग सोडा डाला था ना, वो क्लिप मेरी मिस हो गई, तो फिर वो आप मिस मत कीजिएगा। बेकिंग सोडा डालने से ही ये जो हल्का सा हल्के हल्के होल्स बन रहे हैं ना उत्तपम के, वो बनेंगे और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट बनेंगे। अगर आप बेकिंग सोडा नहीं यूज़ करना चाहते तो फिर आप इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मेरे दो उत्तपम रेडी हो चुकी है जो मैं अभी अपनी बेटी को खिलाऊंगी। उसको एक्चुअली बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। उसको मैंने आज ये सूजी का उत्तपम फर्स्ट टाइम बना के दिया तो फिर उसको बहुत ज़्यादा पसंद आई है। तो फिर बेटी का तो ब्रेकफास्ट हो गया। अभी मैं अपने लिए ब्रेकफास्ट रेडी करूँगी और मेरे हस्बैंड के लिए भी। इधर मैंने एप्पल कट कर लिए हैं, उसके साथ मैंने जो पका हुआ पपाया था, पपाया भी कट कर लिया है, जिसको मैं ब्रेकफास्ट के साथ मेरे हस्बैंड को सर्व करूँगी। एक्चुअली उनको फ्रूट्स बहुत ही ज़्यादा पसंद है। एक्चुअली ब्रेकफास्ट में उनको फ्रूट्स ही चाहिए, तो मैं थोड़ा हैवी बनाने के लिए उसके साथ कुछ ना कुछ बना के देती हूँ। तो मैंने इनको इस तरीके से उत्तपम दिया, थोड़ा सा टमाटो केचप भी दिया था। आ, उनको अच्छा लगा ब्रेकफास्ट। तो फिर इसी तरीके से हमारा आज संडे वाला ब्रेकफास्ट रेडी हो गया। आज मेरा जो लंच बनने वाला है वो फुल भरता बनने वाला है। एक्चुअली मैंने सोचा आज आ, आ, मसूर दाल का भरता बना लूँ, थोड़ा सा इजी भी हो जाएगा। मसूर दाल को मैंने स्टीम होने के लिए इस तरीके से रखा है। फिर मुझे याद आया कि पटेटो को भी आ, इस तरीके से एक साथ ही मैं स्टीम कर सकती हूँ, तो फिर एक साथ ही हो जाएगा। ये देखिए दाल भी मेरी स्टीम हो चुकी है और आलू भी स्टीम हो चुका है। ये देखिए ये बहुत आसान तरीका है। आप अगर भरता वगैरह बनाते हो ना, इस तरीके से <clears throat> steam करते हो तो फिर अच्छा लगता है। और आज जो कि बहुत ज़्यादा गर्मी है तो फिर मैं दाल में डालूँगी थोड़ा सा ठेकेरा टेंगा, जो स्पेशल एक खट्टी फ्रूट होती है जो असम में मिलती है, और इस तरीके से सुखा के हम लोग इसको प्रिजर्व करके रखते हैं। प्रिजर्व करके रखने के बाद इसको ना आप 10 साल तक भी यूज़ कर सकते हैं। इधर एक पैन में मैंने लहसुन एंड जो सूखी वाली लाल मिर्च है उसको मैंने कुक कर लिया था। इधर अनियन भी मैंने कुक कर लिए थे। इसको मैं ना भरते के लिए फ्राई कर रही हूँ।
आज मैंने सोचा कि कच्चा प्याज नहीं डालूँगी तो प्याज को थोड़े से फ्राई कर लिए हैं। ये देखिए ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही हो गया था, उसी ऑयल में मैं ना दाल को भी तड़का लगा दूँगी। ये देखिए लहसुन मैंने ऐसे ही डाल दिया था, फिर मुझे याद आया ये तो तड़के के लिए है, फिर मैंने इसको कूट के डाला है। तो फिर इधर मैंने थोड़ा सा अनियन भी डाल दिया था। इसको थोड़ा सा फ्राई करके मैं इस तड़के को ही दाल में यूज़ करूँगी। हालांकि दाल जब मैंने बॉईल किया था उसमें मैंने नमक वगैरह नहीं डाला था, तो फिर अभी मैं मसाले के साथ ही थोड़ा सा नमक डाल के ना अभी दाल में डाल दूँगी। और ये देखिए गलती तो कुछ ना कुछ हो ही जाएगा, मैंने हल्दी डालना ही भूल गई हूँ दाल में, तो फिर अभी मैं डालूँगी थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी देर के लिए कुक करूँगी। और बहुत ही अच्छा सा एक फ्लेवर एंड खट्टापन आया है दाल में थेकेरा टेंगा के वजह से। फिर आप देखिए जो मसाला मैंने भरता के लिए फ्राई किया था उसको अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने। भरते में दोनों टाइप्स के भरते में मैंने थोड़ा थोड़ा सॉल्ट डाला, फिर प्याज एंड थोड़ा सा जो मसाला था एक्चुअली वो मसाला डाल के अच्छे से मैंने मैश कर लिया। अब जो ये भरता वगैरह है ना, हाथों से जब हम मिक्स करते हैं ना तभी स्वाद आता है। मैंने थोड़ा तेज़ करके देखा, इधर तो मस्टर्ड ऑयल का फ्लेवर नहीं है तो फिर नहीं थोड़ा अच्छा लग रहा है, तो फिर मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला और थोड़ा सा कुटा हुआ धनिया, फिर इसको अच्छे से मैश करके ना भरता ऑलरेडी रेडी हो गया। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इधर पम्पकिन का भी भरता बना सकते हैं, बैंगन का भी भरता बना सकते हैं, इसी तरीके से बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है। मेरी लंच ऑलमोस्ट डन हो चुकी थी। अभी मेरी लंच की थाली मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। ये देखिए आलू का भरता, फिर ये रही दाल का भरता, और इसके साथ मैंने ना ऐश गॉर्ड को भी फ्राई कर लिया था इसी तरीके से। तो ये मेरी बहुत ही सिंपल वाली लंच थाली आज थी। और ये देखिए मेरी चार पाँच घंटे के बाद जो डोसा बैटर के लिए मैं <clears throat> भिगो के रखा था मैंने चावल और दाल को, इसको भी मैं अच्छी तरीके से पेस्ट बना लूँगी और बैटर इस तरीके से रेडी करूँगी। बहुत ही कम टाइम में रेडी हो जाता है। बैटर ख़रीदने की एक्चुअली ज़रूरत नहीं है बाहर से। कभी-कभी ना आ, ऐसे ही आलसपन से मैं ऑर्डर करती हूँ, बट घर पे भी बना सकते हैं। इसको ना थोड़ी देर के लिए फेंटना पड़ता है, तभी अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से फर्मेंटेशन में ये हेल्प करता है। ये देखिए मैंने अच्छी तरीके से एक मिनट के लिए इसको फेंट लिया है। अब मैं इसको रखूँगी फर्मेंटेशन के लिए। तो ये थी मेरी आज की vlog संडे वाली। बहुत दिनों के बाद मैंने लंबी vlog डाली है। होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो फिर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Take care, bye bye and see you soon in my next vlog.